Namaskar dosto, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपका अपना चैनल सक्सेस vipul में। तो आज हम लोग एक क्वेश्चन देखेंगे, what do you mean by management, discuss its concept, nature and importance. इस क्वेश्चन के माध्यम से हम लोग management के बारे में जानेंगे। तो इसका उत्तर हम लोग लिखे हुए हैं, the term management stands for the act of planning, organising, staffing, directing, controlling the activities of human beings and physical resources with the intention of accomplishing a predefined objective called management. मतलब कि management किस चीज़ पे आश्रित है? एक्ट ऑफ प्लानिंग पे, ऑर्गेनाइजिंग पे, स्टाफिंग पे, डायरेक्टिंग के, कंट्रोलिंग पे। ये जो जितना भी एक्टिविटीज़ हो रहा है किसके द्वारा? ह्यूमन बींग्स के द्वारा। और इसका जो रिसोर्सेस है, फिजिकल रिसोर्सेस, उसका क्या इंटेंशन है कि कोई भी काम हम कुछ करें तो उसका हम लोग को प्री डिफाइंड ऑब्जेक्टिव, मतलब कि, कि उसका एक ऑब्जेक्टिव लिखा रहा कि हाँ इसका कोई भी काम करेंगे कि इसका हमारा आउटपुट आने वाला है, तो उसी को हम लोग क्या करना है, management कहते हैं। ठीक है। और दूसरे वर्ड में भी कहा गया है, management is a art of doing things to influence other is called management. मतलब कि आ, यह एक क्या है, काम करने का एक क्षमता है, ये कला है जो सबको नहीं आता है। आर्ट ऑफ डूइंग थिंग्स मतलब कि काम करने की कला, जिससे इन्फ्लुएंस अदर मतलब दूसरे को प्रभावित कर सके, मतलब कि जिससे आपसे इंस्पायर हो सके, उसी को हम लोग management कहते हैं। In another word we can say that the art of doing things in a systematic and proper manner are called management. हम लोग इसको कह सकते हैं कि art, art of doing things मतलब कि जो भी काम करते हैं उसको करने की कला जो सब में नहीं होता, उसको कैसे हम लोग सिस्टमेटिक करें, आसान तरीका में और प्रॉपर मैनर में करें, उसी को हम लोग management कहते हैं। There are lots of definition given by the different people at the different periods of time in the following. जैसे कि बहुत सारा डिफिनेशन जो management पे दिया गया है डिफरेंट टाइम में, मतलब कि जिस समय जिसका उस था, जो कोई 1908 में दिया हुआ है, कोई 1911 में दिया गया, उसके आधार पर आश्रित है। जैसे कि अकॉर्डिंग टू लुइस एलन, वो management को कैसे डिफाइन करते हैं, management is what manager does. मतलब कि management क्या है, जो मैनेजर काम करता है उसी को हम लोग management कहते हैं। और दूसरा जैसे बताता है according to James D Money, management is the art of directing and inspiring people. मतलब इसके कहने का, इसके कहने का मतलब है कि Management is the art of directing, मतलब कोई भी काम करने का उसको डायरेक्टिंग बताएगा और दूसरे लोगों को जो इंस्पायर कर सके उसी को management कहते हैं। ये अपने तर्क से बतलाए हैं। और अकॉर्डिंग टू पीटर ड्रकर्स वो क्या बतलाए हैं, management is a multipurpose organ. क्या है? मल्टीपर्पस ऑर्गन, मतलब कि बहुत चीज़ क्षमता है जो हम लोग क्या कर सकते हैं, manage a business, manage a manager, manage worker and and works. मतलब कि जो बिजनेस को मैनेज कर सकता है और मैनेजर को भी मैनेज कर सकता है, वर्कर एंड वर्क को भी मैनेज कर सकता है। इसके माध्यम से ये बतला है management इसको कहते हैं। ये पीटर के द्वारा कहा गया है। और management क्या होता है कि जो काम हम लोग करते हैं सबसे पहले प्लानिंग, क्या है उसमें प्लानिंग बतलाया गया है कि कोई काम भी स्टार्ट करने के लिए पहले हमको उसको प्लानिंग किया जाता है कि क्या करना है नहीं करना है। उसके बाद उसको ऑर्गेनाइज किया जाता है और ऑर्गेनाइज करने के बाद इसको स्टाफिंग किया जाता है, उसके बाद उसको डायरेक्टिंग किया जाता है, उसका उसको कंट्रोल किया जाता है। ये सब क्या है उसका function है management का, कि इस तरह से माध्यम से करने से हम लोग का काम सफल होगा, अच्छा होगा, जो सुचारू रूप से काम सफल होता है। नेक्स्ट टॉपिक है characteristics और nature of management. Management का क्या nature है तो हम लोग जानते हैं nature of management is defined with the following points. कुछ पॉइंट्स के माध्यम से हम लोग management के बारे में बतला रहे हैं। क्या पहला है कंटिन्यूअस प्रोसेस, मतलब कि कोई भी काम हम लोग करेंगे तो उसको प्रोसेस में रहेगा तभी management का काम होगा। ऐसा नहीं कि कोई भी काम करेंगे तो उसको आधा करके छोड़ देंगे। जैसे कि आप स्टडी कर रहे हैं तो अगर आप उसमें सफल लेने के लिए क्या करते हैं कि वो काम को रेगुलर कंटिन्यूस करते हैं, उसका शेड्यूल बना लेते हैं कि हमको इतना बजे ये करना है, इतना बजे ये करना है, और वो काम पर नहीं हो पाएगा तो फिर दिक्कत हो पाएगा ना। इसलिए क्या कहा गया, कंटिन्यूस प्रोसेस होता है, जिसमें management एज ए कैरियर दूसरा है कि इसको आप कैरियर के रूप में भी ले सकते हैं। जैसे कि आजकल बहुत ऐसे स्टूडेंट्स जॉब अपॉर्चुनिटी में निकल चुके हैं जिससे आप management से उसमें आपका करियर का अपॉर्चुनिटी मिलता है। तीसरा है management as a science as well as arts. क्या है management एक साइंस है, मतलब कोई भी काम करने के लिए सिस्टमेटिक वे होना चाहिए आपके पास, उसी को हम लोग साइंटिफिक वे में करते हैं तो उसी को हम लोग management को साइंस कहते हैं। और आर्ट्स मतलब क्या है, जो पहले से भी मतलब सबके अंदर नहीं होता है, सबके अंदर क्षमता नहीं होता कि कोई भी काम को कैसे किया जाता है। बहुत सारा ऐसा टाइम management आप देखे होंगे, बहुत सारे स्टूडेंट है जो कोई भी कम कम समय में बहुत चीज़ जल्दी ग्रहण कर लेता है। तो क्या management है, वो टाइम को कैसे यूटिलाइज करना उसको आता है, जो सबके अंदर नहीं होता है। और चौथा आंसर इसका गोल ओरिएंटेड, मतलब इसमें गोल रहता है कि कोई भी काम कीजिएगा तो उसका बिना गोल के कि हाँ कौन काम पर्पस करना है। ऑर्गेनाइजेशन में आप जो काम कर रहे हैं तो उसका गोल होता है, उस पर प्लानिंग किया जाता है कि हाँ कैसे काम करना है नहीं करना है।
उसका क्या डिसीजन रहेगा। इसलिए वहाँ पे गोल ओरिएंटेड मतलब कि उसका हमारा गोल ओरिएंटेड रहता है, गोल फिक्स रहता है कि हाँ हमारा ऑब्जेक्टिव यहाँ पहुँचना है। पांचवा है management इज ह्यूमन एक्टिविटी, मतलब कि इसमें ह्यूमन इंसान लोग का एक्टिविटीज़ काम किया जाता है। जैसे कि जो टॉप लेवल management होगा वो मैनेजर अपना काम करता है, वो मैनेजर के अंदर क्या आता है, सब मैनेजर आता है, उसका स्टाफिंग आता है, तो वो सब काम करता है। जो लेबर आता है नॉन टेक्निकल में आता है, जो लेबर हो गया जो काम उम करता है, तो वो ह्यूमन एक्टिविटीज़ इसमें इन्वॉल्व है, इसलिए क्या कहता है management is a human activity. और छठा पॉइंट है management is universal. Management क्या है, यूनिवर्सल है, जो हर जगह आपको काम आएगा, सोशल में भी काम आएगा, पॉलिटिकल में भी काम आएगा। तो उसमें कैसे प्लान किया जाता है कि हाँ इतना डेट के अंदर आपको ये करना है, इसमें वोटिंग डालनी है, ये ये क्या मतलब कि यूनिवर्सल हर चीज़ में आपको काम आएगा। जैसे आपकी स्टूडेंट है तो स्टूडेंट में क्या है, सेल्फ स्टडी रहता है,
आज आपको ये चीज़ पढ़ाया जाएगा, आज आपका ये क्लास रहेगा, आज आपका ये क्लास रहेगा, तो क्या इसलिए हर चीज़ में हम लोग को ज़रूरत पड़ता है। और सातवां है management इज ए डायनेमिक, ये क्या है, इसका डायनेमिक nature होता है। Management is प्राइमरी a leadership activity. Management को कौन परफॉर्म करता है, मैनेजर परफॉर्म करता है। मतलब मैनेजर क्या होता है, वो लीडर मतलब कि गाइड करता है, उसके अंदर एम्प्लॉयमेंट रहते हैं, उसको जो सब डिवाइड एक्टिविटीज रहते हैं कि वो अपने बारे में बतलाते हैं कि हाँ ये काम को कैसे करना है। जो भी बंदा उसके अंडर में काम करेगा को कि जल्दी से उसके बारे में हम लोग गोल अचीव कर पाते हैं, तो इसीलिए वो लीडरशिप के रहता है, मतलब कि अपने से नीचे वाले व्यक्ति को उसको गाइड करता है कि हाँ इसको कैसे कंप्लीट करना है, ठीक है। और लास्ट पॉइंट है management इंश्योर कोऑर्डिनेशन। इसमें कोऑर्डिनेशन मतलब कि जो मैनेजर होता है और उसके जो नीचे व्यक्ति होता है उसके बीच में कोऑर्डिनेट होता है कि हाँ कैसे काम करना है। अगर कोऑर्डिनेशन नहीं बनेगा क्या वो काम कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। उसको अपना मन से उसको पता ही नहीं रहेगा कि कैसे करना है। इसलिए उस दोनों के मतलब मैनेजर के बीच और जो वर्कर होता है, एम्प्लॉयमेंट होता है, उसके बीच उसका बॉन्ड बना रहता है कि हाँ कैसे उसको काम करना है, किस तरह से करना है, उससे आपका बॉन्ड बना हुआ रहता है। तो इसलिए कहा गया है management इंश्योर कोऑर्डिनेशन।